दोस्तों, आपका हमारे चैनल tech care पे स्वागत है। आज हम बात करेंगे IFB की top load washing machine के बारे में, जो कि 8.5 KG कैपेसिटी के साथ आ रही है। मॉडल है TL-SSBL 8.5 KG Aqua और साथ में इसके ये टच पैनल है जो कि प्रोग्राम और इसमें ऑप्शंस वगैरह दी गई हैं। ये बैक साइड पे आ रहा है, 5 स्टार रेटिंग के साथ आ रही है ये washing machine और इसमें इनबिल्ट हीटर है। पानी वगैरह गर्म करना चा, चाहते हो तो आप इसके बीच में ही गर्म कर सकते हो। वारंटी की बात करें तो 4 ईयर फुल वारंटी आ रही है, 10 ईयर मोटर की वारंटी है और 10 ईयर स्पेयर सपोर्ट है। ये टॉप लोड और फ्रंट लोड दोनों में आ रहा है IFB में, 10 ईयर मोटर की वारंटी। प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। डोर की बात करें तो इसमें हाइड्रोलिक डोर आता है। अगर आप ऊपर से इसको छोड़ देंगे तो ये आराम से बंद होगा, एकदम से नीचे नहीं गिरेगा, तो आपका डोर वगैरह के कांच टूटने का डर नहीं है। तो इसमें हाइड्रोलिक डोर आता है। और इसके साथ आपको मिलेगा सबसे पहले तो इसमें ऑपरेटिंग मैनुअल मिलेगा आपको। इसमें सारा ऑप्शंस प्रोग्राम वगैरह के बारे में बताया गया और इसमें गारंटी वगैरह फिल कर सकते हैं। उसके बाद इसमें मिलेगी आपको आउटलेट पाइप, ये आप मशीन के पीछे की साइड अटैच हो जाती है। जो भी वेस्ट पानी होगा वो इससे ड्रेन होगा। जो ब्लू वाली पाइप है वो टंकी के टैप के साथ अटैच होगी, यानी कि नॉर्मल जो पानी आ रहा है उसके साथ अटैच होगी। और जो रेड वाली टैप है ये आपके हीटर वाली टैप के साथ अटैच होगी। जो पानी हीटर के टैप में आ रहा है तो वो वाली इसमें अटैच होगी। इससे थोड़ा टाइमिंग का फ़र्क पड़ता है, लेकिन इसमें इनबिल्ट हीटर है तो आप इनबिल्ट हीटर भी यूज़ कर सकते हो। जो हीटर वाली टैप है वो आपकी रेड साइड में लगेगी और जो नॉर्मल वाटर की टैंक है वो ब्लू साइड में लगेगी। जब भी आप मशीन को ऑन करके डोर खोलोगे तो इसका जो है लैंप स्टार्ट हो जाएगा, जल जाएगा। अगर आपने अंधेरे में रखी है तो आप इसको यूज़ कर सकते हो, आपकी मशीन में जो भी कपड़े वगैरह धुल रहे हैं वो सारा कुछ नज़र आएगा। साथ में इसकी डिटर्जेंट ट्रे है। डिटर्जेंट ट्रे में आपका मेन वॉश है और ड्राई डिटर्जेंट आपका डलेगा इसमें 120 ग्राम, और अगर लिक्विड डिटर्जेंट डाल रहे हो तो वो 90 ml तक डल जाएगा इसमें फुल वॉशिंग में। और साथ में ये एडिटिव है, आपने आफ्टर वॉश जो चीज़ यूज़ करना चाहते हो वो इसमें कंफर्ट कर सकते हो यूज़, जैसे कंफर्ट वगैरह हो गया, नील हो गया, कोई भी चीज़ आप यूज़ करना चाहते हो जो कपड़े धोने के बाद यूज़ होती है तो वो आपने इसमें यूज़ करनी है। अभी इस ट्रे को बंद कर देते हैं। कंफर्ट वगैरह यूज़ करने के लिए एक अलग से ट्रे भी दी गई है। अगर मान लो आपने ये वाली मशीन ऊपर वाले डिटर्जेंट ट्रे में नील डाल दिया तो कंफर्ट भी यूज़ करना चाहते हो तो इसको खोल के इसमें आप कंफर्ट यूज़ कर सकते हो।
इसमें जो कंफर्ट डलेगा उतना ही डलेगा, जैसे कि आप एक डेढ़ की बाल्टी में जितना कंफर्ट डालते हो इससे ज़्यादा डालने की ज़रूरत नहीं है। और इसके सामने ही ब्लीच या लिक्विड डिटर्जेंट आप अलग से डालना चाहते हो तो इस साइड से डाल सकते हो, जो कि इक्वली सारे कपड़ों में लगेगा। वो पल्सेटर की बात करें तो इसमें पल्सेटर ये इस तरीके से नज़र आता है। ये स्विल जेट है, इससे आपके कपड़ों को मूवमेंट मिलती है।
और जो बीच में है ये सेंटर पंच है जो थम्पिंग का काम करता है। वो साइड में है जो बड़े बड़े दिए हैं ये सोप स्क्रब है।
अभी आपको लिड फिल्टर के क्लीनिंग के बारे में बताते हैं। इसको प्रेस करोगे तो इसका फ़िल्टर खुल जाएगा। इसमें जो भी बुर वगैरह है, जो भी कपड़े पानी में जो कप धागे वगैरह घुल जाते हैं तो वो सारा कुछ इसमें आ जाएगा। इसको खोल के आपने साफ़ कर लेना है। हर 10-15 वॉशिंग के बाद इसको एक बार ज़रूर साफ़ कीजिए, वरना आपके कपड़ों में डस्ट रह सकती है और कपड़े अच्छे से साफ़ नहीं होंगे। और इसको फिट करना भी बड़ा आसान है, सिंपल ही इसको लगा लग जाएगा ये आसानी से इस तरीके से। मशीन को लेवल करने के लिए लेवलर भी दिया गया है ताकि आपकी मशीन जगह ऊपर नीचे हो तो लेवल कर सको। ड्रम का डिज़ाइन इस तरीके का है, Crescent Moon Drum आता है। IFB की सभी मशीनों में Crescent Moon Drum आता है, जो कि सॉफ्ट स्क्रब के काम आता है, ये ऐसा कंपनी बोलती है। जो इसका पैनल है वो बैक साइड में आता है, वो टच पैनल है और इसमें सिलिकॉन की कोटिंग दी गई है। अगर बारिश वगैरह में भीग भी जाता है तो जल्दी से ख़राब नहीं होता। टच पैनल जो है बैक साइड में देने का ये बेनिफिट होता है, अगर आपके कपड़े गीले कपड़े सीधा सुखाना चाहते हो तो आपके पैनल पे पानी नहीं गिरेगा। जब भी आप पावर ऑन करोगे तो सबसे पहले जो इसका प्रोग्राम है वो स्मार्ट सेंस प्रोग्राम चलेगा और इस प्रोग्राम में आपको कोई भी टाइम वगैरह नहीं शो होगा। लेकिन जब आप इसको स्टार्ट करोगे तो washing machine है जो क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज चलेगी। जैसे मैंने अभी स्टार्ट का बटन प्रेस किया तो क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज चलेगी और इससे वेट जो सेंस करेगी कपड़े कितने हैं और उसी हिसाब से टाइम लेगी। देखिए अब रुक गई है, अभी इसने टाइम ले लिया 42 मिनट, लेकिन पानी का लेवल एक नंबर पे रखा हुआ है। इसको लग रहा है कि कपड़े बहुत ही ज़्यादा कम है। इस प्रोग्राम को आप मिक्स लोड के लिए यूज़ कर सकते हो। इस प्रोग्राम को बेनिफिट ये होता है कि अगर आपको नहीं पता चल रहा है कि हमने कपड़ों को कितना टाइम लगाना है और कितने पानी का लेवल रखना है, तो ये प्रोग्राम आप लगा के आसानी से चला सकते हो। और अगर आपने कपड़ा वगैरह ऐड करना हो तो स्टार्ट वाला बटन प्रेस करोगे तो मशीन पॉज हो जाएगी और दोबारा से स्टार्ट वाले बटन को प्रेस करोगे तो मशीन वहीं से स्टार्ट हो जाएगी जहाँ से बंद हुई थी। पावर वाला बटन ऑन कर, ऑफ, ऑफ करोगे तो आपका प्रोग्राम है जो बिल्कुल क्लियर हो जाएगा और उसके बाद आप प्रोग्राम चेंज कर सकते हो। नेक्स्ट प्रोग्राम है हाइजीन प्लस। हाइजीन प्लस है जो इसमें पानी का लेवल बढ़ जाता है, जिससे क्या होता है कि आपके कपड़ों में से डिटर्जेंट अच्छी तरह से निकल जाता है, किसी भी तरीके का कोई बैक्टीरिया वगैरह नहीं रहता है। एक घंटे दस मिनट का प्रोग्राम है। अगर आप इसमें टेम्परेचर बढ़ा दोगे तो और भी ज़्यादा बढ़िया आपका से कपड़े धोएगा, मतलब कि ज़्यादा हाइजीन करेगा। नेक्स्ट प्रोग्राम हो गया साइलेंट वॉश। साइलेंट वॉश में क्या होगा कि आपकी मशीन है जो टम्बल की स्पीड बहुत कम हो जाएगी और स्पिनिंग की स्पीड भी वो 400 आरपीएम पे चलेगी, ताकि आपकी जब आप रात को कपड़े लगा रहे हो तो उसमें आवाज़ वगैरह ना आए। इसमें वैसे ज़्यादातर आपको वही कपड़े धोने चाहिए जो इतने ज़्यादा गंदे नहीं हैं। अगर आप बहुत ज़्यादा गंदे कपड़े धो लोगे तो आरपीएम इसकी कम होने की वजह से आपकी वॉशिंग क्वालिटी अच्छी नहीं मिलेगी। और नेक्स्ट प्रोग्राम है एक्सप्रेस वॉश, जो कि आपका 30 मिनट का प्रोग्राम है। इसमें आपने वो कपड़े धोने हैं जो कि बहुत ही कम गंदे हैं, जैसे कि आप सैर करने गए हो सुबह, आपको पसीने की स्मेल वगैरह निकालनी है, या पार्टी में गए हो 2-3 घंटे के लिए डाले हैं, वो वाले सारे कपड़े इसमें आएंगे। इसमें जो कपड़े होते हैं, जो कपड़ों का लोड होता है वो हाफ लोड डालना होता है, फुल वॉशिंग नहीं करनी होती है। और इसमें डिटर्जेंट भी कम लगता है क्योंकि इसमें जो रिंस है वो एक बार ही करती है, दो बार रिंस नहीं करती है। तो इसमें अगर आप ज़्यादा डिटर्जेंट डाल दोगे तो डिटर्जेंट कपड़ों में रहने का डर है। नेक्स्ट आ जाता है फेवरेट वॉश। इसमें आप अपने हिसाब से वॉश टाइम सेट कर सकते हो, कितनी बार रिंस करता है करना है ये सेट कर सकते हो, और स्पिन कितने टाइम के लिए करना है वो सिलेक्ट कर सकते हो, पानी का लेवल क्या रखना है वो सारा सिलेक्ट करके आप इसकी फेवरेट वॉश बना सकते हो। इसमें आप रिंस स्प्रे रिंस करना चाहते हो या रिंस सोक करना चाहते हो, वो सारा कुछ करके उसी हिसाब से इस प्रोग्राम का टाइम सेट हो जाएगा। और आप जब भी फेवरेट वॉश चलाओगे तो आपका वही टाइम वगैरह सेलेक्ट होके आपका फेवरेट वॉश बन जाएगा। जैसे मैंने अभी प्रोग्राम सेलेक्ट किया है और इसको मैं स्टार्ट कर दूंगा तो ये स्टार्ट हो गया। अब इसको मैं बंद करके दोबारा से चलाऊंगा तो आप जब भी वो फेवरेट पे लेके जाऊंगा तो एक घंटे बीस मिनट का ही प्रोग्राम चलेगा। तो इस तरीके से आप फेवरेट प्रोग्राम बना सकते हो। लेकिन अगर आपने फेवरेट प्रोग्राम चेंज करना चाहते हो तो आप वही सब कुछ दोबारा से चेंज कर दीजिए और उसको स्टार्ट कर दोगे तो वो आपका जो लास्ट टाइम फेवरेट बनाया था वो वाला फेवरेट बन जाएगा। उसके बाद आ गया टब क्लीन। टब क्लीन में आपके मशीन का टब क्लीन करना होता है, इसको एकदम खाली चलाना है, दो घंटे पाँच मिनट का प्रोग्राम है और इसका फुल प्रोसेस आपने चलाना होता है। ये आपने साठ से सत्तर वॉशिंग के बाद चलाना है। इससे क्या होता है, ड्रम के अंदर की जितनी गंदगी है वो सारी निकल जाती है। जो नेक्स्ट प्रोग्राम है वो है स्पोर्ट्स वेयर का। ये 42 मिनट का प्रोग्राम है। इसमें जो मैकेनिकल रिएक्शन ज़्यादा होता है ताकि आपके गंदे कपड़ों को साफ़ कर सके। ये स्पोर्ट्स वेयर वाले कपड़े हैं वो थोड़े ज़्यादा गंदे होते हैं, इसलिए इसका मैकेनिकल रिएक्शन बढ़ जाता है। इसमें डेलिकेट कपड़े नहीं धोने हैं आपने।
नेक्स्ट प्रोग्राम आ गया डेलिकेट। इसमें मैकेनिकल एक्शन बहुत कम हो कम होता है ताकि आपके डेलिकेट कपड़े ख़राब ना हो। वो पानी का लेवल ज़्यादा होता है ताकि आपके कपड़े हैं ज़्यादा से ज़्यादा सोख करके रखें और आपके कपड़ों को नुकसान कम हो। और इसमें आप अंडर गारमेंट्स वगैरह भी धो सकते हो क्योंकि अंडर गारमेंट्स भी काफ़ी डेलिकेट होते हैं। तो ये डेलिकेट प्रोग्राम आप लिंगरी वॉश के लिए भी यूज़ कर सकते हो। और ये प्रोग्राम है जो थर्टी नाइन मिनट का है। नेक्स्ट प्रोग्राम आ जाएगा आपका ब्लैंकेट का। ब्लैंकेट जो है इसमें पानी का लेवल फुल रहेगा और एक घंटे बाईस मिनट का ये प्रोग्राम है। इसमें भी आपके जो ब्लैंकेट्स हैं उसको ज़्यादा से ज़्यादा सोख करके रखेगा ताकि आपके ब्लैंकेट्स हैं वो अच्छी तरीके से पानी में डिप रहें और वॉशिंग क्वालिटी बढ़िया सी आए। नेक्स्ट प्रोग्राम आ गया जीन्स का। इसमें आप जीन्स वगैरह धो सकते हो या कॉटन के जो मोटे कपड़े हैं वो भी धो सकते हो। इसमें आपका मैकेनिकल रिएक्शन थोड़ा ज़्यादा होगा जिससे कि आपके जीन्स वगैरह अच्छी तरीके से धुल जाएं। एक घंटे सोलह मिनट का ये प्रोग्राम है और इसमें आपका आप इसमें गर्म पानी वगैरह भी कर सकते हो, हर चीज़ हो सकती है इसमें। तो ये आपका एक घंटे सोलह मिनट का प्रोग्राम है। नेक्स्ट प्रोग्राम है वो साड़ी का प्रोग्राम है। इसमें आप साड़ी वगैरह धो सकते हो या सिल्क के कपड़े धो सकते हो, जो वॉशेबल कपड़े हैं वो सारे इसमें धो सकते हो। 51 मिनट का ये प्रोग्राम है। इसमें अभी मैकेनिकल रिएक्शन कम होता है, लेकिन इसमें आपने डिटर्जेंट वगैरह भी है वो थोड़ा कम डालना होता है ताकि आपके जो सिल्क के कपड़े हैं वो ख़राब ना हो, साड़ी वगैरह ख़राब ना हो। तो इस तरीके से आप साड़ी का प्रोग्राम यूज़ कर सकते हो। आप किसी भी प्रोग्राम में अगर पानी का लेवल सेट सेट करना चाहते हो तो आप वाटर लेवल से पानी का लेवल अपने हिसाब से, वाटर लेवल अपने हिसाब से सेट कर सकते हो। उसके बाद था वॉश। वॉश को प्रेस करते जाओगे तीन मिनट से लेकर सेवेंटी एट मिनट तक ये वॉश टाइम इसका लगा सकते हो आप। लेकिन अगर आपने सीधे सेमी की तरह यूज़ करना है तो इसको टाइम दीजिए, जैसे मैंने सोलह मिनट का टाइम दिया और स्टार्ट करेंगे तो बीस मिनट के लिए वॉश करेगा ये। बीस मिनट का टाइम लगेगा, पानी फिन होने का टाइम इसमें ऐड हो जाएगा। जैसे कि हमने कोई भी टाइम देते हैं, जैसे कि मैंने छः मिनट का टाइम दिया, स्टार्ट किया तो ये दस मिनट का टाइम शो हो रहा है, सिर्फ वॉश होगा, सेमी की तरह मशीन चलेगी। आप इसको पानी जो है वो सेव कर सकते हो, डिटर्जेंट वाला पानी दोबारा यूज़ कर सकते हो। अगर आपने बाहर कपड़े धोए हैं या रिंस जो है बढ़ाना चाहते हो तो इसको प्रेस करोगे तो एक टाइम रिंस करेगा, फिर एक टाइम स्प्रे रिंस बढ़ेगी, फिर दूसरी बार रिंस बढ़ेगी, फिर दूसरी बार स्प्रे रिंस होगी। इस तरीके से बढ़ेगी। जब भी स्प्रे रिंस बढ़ेगी तो क्या होगा, इन साइडों से पानी आएगा ताकि आपके कपड़ों में से डिटर्जेंट अच्छी तरीके से निकल सके। ये तीन साइड से पानी आएगा। स्पिन का बटन है, अगर आप बाहर कपड़े धो चुके हो स्पिन करना चाहते हो तो इसको प्रेस कीजिए, टाइम दीजिए और स्टार्ट कर दीजिए, आपकी मशीन है जो वो स्पिन कर देगी। साथ में है delay start. Delay start one hour से लेके आपका ट्वेंटी फोर आवर तक आप इसको डिले स्टार्ट लगा सकते हो, यानी कि आप जितनी देर के लिए डिले स्टार्ट करना चाहते हो वो इसमें ऐड कीजिए, वो स्टार्ट कर दिए तो आपकी मशीन उतने आवर के बाद स्टार्ट हो जाएगी। अगर इनबिल्ट लाइट चली जाती है तो वो वाला जो है टाइम बीच में ऐड हो जाएगा। मान लो आपने एक घंटे के लिए डिले स्टार्ट लगाया, एक घंटे के लिए लाइट चलेगी तो आपकी मशीन दो घंटे बाद स्टार्ट होगी। फिर इसमें ऑप्शन आएगा आपको एयर ड्राई का। एयर ड्राई है जो वो आपका 60 मिनट, 90 मिनट और 120 मिनट का है। इसमें क्या होगा कि आपके कपड़े 90 परसेंट तक जो है वो सूख जाएंगे। जैसे कि बारिश के मौसम में हम बाहर कपड़े सूखने नहीं डाल सकते हो, डाल सकते हैं, तो हम रूम में डालने के बजाय इसमें लगा देंगे तो ये धीरे धीरे सुखाती रहेगी उसको कपड़े और इसमें 90 परसेंट तक हवा सक करके कपड़े सुखा देगी। उसके बाद ये टेम्परेचर का स्विच है, इसमें 30 डिग्री, 40 डिग्री और 60 डिग्री टेम्परेचर आप दे सकते हो। पानी का लेवल है उतनी टेम्परेचर तक गर्म हो जाएगा। लेकिन अगर आपके सर्दियों में, गर्मियों में पानी थोड़ा गर्म आ रहा है तो वो भी टेम्परेचर बीच में मेंटेन कर लेगी ये, क्योंकि इसमें थर्मोस्टेट लगा हुआ है।
ये है IFB की washing machine की कंप्लीट डेमो। अगर आपको हमारी मशीन की डेमो वगैरह पसंद आ रही है तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ताकि हम इसी तरीके से आपके लिए बढ़िया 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 से बढ़िया डेमो बनाते रहें। प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, thank you so much.